दोस्तों मेरा नाम है मचिंद्रमाने, आप देख रहें Stranger Marino आज के वीडियो हम यह देखेंगे कि अगर आपको DP Vessels में करियर करना है अगर आप मेंफीट से DP Vessels में आना चाहते हो तो आपके पास कुण से कुण से Certificates होने चाहिए आपको कुण से कुण से Courses करने होते है और क्या Eligibility है और क्या Steps है या अगर आप बस DP Vessels में ही करियर करना चाहते हो अगर आप Starting ही DP Vessels में करना चाहते हो DP Vessels मतलब Offshore की जो Important Industry है जहाँ पर आज के डेट में Offshore में सबसे ज़्यादा Salary मिलती है अगर आपको DP Vessels में आना है तो आपको कौन से कौर्से करने होते है या उसकी Criterias क्या है तो यह सारी चीज़े बताने के लिए मैंने आज को वीडियो बना है तो वीडियो पूरा देखना वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करो और चैनल को प्लिज सब्सक्राइब करो चलो दोस्तों वीडियो के लिए स्टार्ट करते है दोस्तों अगर आपको DP Vessels में करियर करना है अगर आपको DPO बनना है तो DPO बनने के लिए कुछ दो कोर्से होते है दो कोर्से मतलब होता एक फर्स्ट कोर्स है DP Basic और दुसरा कोर्स है DP Advanced तो DP Basic जो कोर्स है उसकी कीमत आज के डेट में इंडिया में कुछ 50-60,000 रुपीर चल रही है जो एक हफते का कोर्स होता है तो DP Basic कोर्स करने के बाद में आपको 60 days on board DP Ship DP Ship में आपको 60 days on board DP Days collect करने है तो DP Days क्या होता है कि आपका वैसल जो DP वैसल है जो DP Charter में है ऐसे नहीं कि बस आप DP वैसल पे चलेगे जो आइंगल पे है नहीं आपका वैसल DP Charter में होना चीए और DP Days मतलब एक दिन में आपके वैसल का DP System 2 घंटे के लिए उपरेट होना चीए अगर वैसल आपका दो घंटा ओपरेट होता है तो आपका एक दिन काउंट हो जाता है मतलब ऐसे भी हो सकता है कि आपने 90 डेज या 120 डेज कोंट्रक्ट किया आपने 120 डेज शिप पे निकाले लेकिन आपको 60 डेज भी DP डेज नहीं मिले तो इसके लिए आपका DP डेज होनी चीए DP डेज मतलब आपका शिप का जो DP सिस्टम है वो एक दिन में 2 घंटा कम से कम चलना चीए तभी आपका एक दिन काउंट होगा तो ऐसे आपको 60 डेज चीए अभी question यह है कि DP basic course कोन कोन कर सकता है DP basic course करने के लिए आपके पास COC होना चीए COC मतलब आप officer होने चीए officer किसी भी country का COC आपके पास रहेगा तो भी चलेगा आपके पास Honduras होगा चलेगा आपके पास Bellis, Panama, Indian ticket, UK ticket इसमें से कोई भी ticket अगर आपके पास है आपके पास कोई भी COC है, किसी भी country की COC है तो भी आप DP basic या DPO बन सकते हो DP के courses कर सकते हो तो first course होगया DP basic जिसकी requirement है आपके पास COC होना चीए आपके पास CDC होनी चीए यूगि CDC और COC दोनों की copies आपको यनाई को मतलब Nautical Institute को बेजने होती है जब आपको DP license issue करना होता है अभी आपने DP basic course कर लिया जो एक हफ़ते का course है, एक week का course है उस course की fees मैंने बता दी 50 to 60,000 course की fees है DP basic course किया DP basic course करने के बाद में आपको 60 days active active मतलब आपके ship का DP system चलना चीए आपके ship ने DP operation करने चीए तो ये होता है active तक का time है, तो DP basic course की आपने 60 days on board DP special काम किये DP days कलेट किये, उसके बाद में होगा DP advance course DP advance course का भी एक हफ़ते का course होता है, एक week का course होता है उसकी fees भी 60,000 के असपास होती है, तो advance course करने के बाद में आपको फिर से 60 days कलेट करने है, तो total 120 DP days 120 DP days आपको चाहिए DPO बनने के लिए ठीके, तो 120 days आपने कलेट किये, DP advance के बाद में आपने 60 DP days 2 घंटे का एक DP day होता है तो 60 DP days advance course करने के बाद में आपने कलेट किये, आपके ship ने उतना काम किया उसके बाद में आपके जो master है on board ship, senior DPO master हो सकता है, या chief officer भी हो सकता है जो senior DPO है ship पे, वो आपको एक competency certificate sign करके दे देगा, जो log book में एक page होता है जिसमें competency का एक certificate होता है, वो certificate master sign करता है, या senior DPO sign करता है, तो वो certificate आपको sign कराना है, आपके सारे जो logs है, वो logs जो आपने DP days किये है वो log book में लिखने होते है, बाद में कुछ task दिये होते है, वो task भी आपको complete करना है, manuals वेगरा सारी चीज़े, आपको DP operation कैसे सीखना है, वो सारी चीज़े, manuals में लिखना होता है आपको एक book मिलेगा, उस book में उसे DP log book बोलते है वो log book में आपको sara log book में लिखना होता है, वो log book master sign करता है या senior DPo sign करता है ये सारे जो material है, आपकी COC होगी, आपकी CDC होगी, आपका log book होगया, ये सारा material है, आपका passport होगी है, सारा material, आपका 120 days पुरा होने के बाद में, competence and certificates होने के बाद में आपको यनाई के side में जाके वहाँ पर online application या online form भरना होता है और payment करना होता है आपके license के लिए आपने online payment किया उसके receipt, online form ये सारा material additionally आपको company letter भी लेना होता है company letter मतलब company भी लिख के देखी कि ये जो सारी जो entries है ये सारी entry genuine है और इस date मेरे ship का DP चला था और company एक यनाई को letter लिख के देती है और ये सारा material आपको यनाई को nautical institute को mail करना होता है hard copies यनाई फिर वहाँ से ये सारा authentication सारी letters सारी चेक करेगी entry चेक करेगी और फिर आपको nautical institute DP license इशू करेगा तो एक card जैसा nautical institute license इशू करता है तब ही आप जब आपको ये license मिलता है तब आप dpo बनते हो तो ये सारा procedure है dpo बनने के लिए है इंचर करेगी तब है टार खो इंचर करेगी दयने